Hello friends, welcome back creative thinking में आज हम लोग laddugopal की ribbon से ड्रेस बनाना सीखेंगे। देखिए ये हमने बेस तैयार कर लिया है। अगर आपको सीखना हो तो कमेंट कीजिएगा, तो हम आपको अलग से बनाना सिखा देंगे। ये मैंने पहले ही तैयार कर लिया है। अब ये मैंने ribbon ली है, एक कैंची ली है और इंची टेप लिया है और पेन लिया है, जिससे हम ये ribbon को नाप लेंगे। टू पॉइंट फाइव में इसकी सारी इसी तरह से नाप के कटिंग कर लेंगे सारी रिबन्स की एक तरह से। ये देखिए कट करके फिर हम आपको दिखाते हैं। इसी प्रकार हम सारे कट कर लिए हैं। और फिर मैं एक कैंडल लूँगी, कैंडल से इसके जो साइड्स होते हैं वो फिक्स कर देंगे, जिससे कोई धागा मतलब बाहर निकले ना और बिल्कुल फिन फिनिशिंग के साथ तैयार हो फूल। अब इसके बाद हम लोग फ्लावर को तैयार करेंगे। ये देखिए हम फ्लावर को इस तरह से मोड़ेंगे, देखिएगा और फिर बनाइएगा। और ये देखिए मैंने इसको सुई और धागे से फिक्स किया है। आप लोग ग्लू से भी, ग्लू गन जो आता है उससे आप लोग फिक्स कर सकते हैं। मैंने सुई धागे से फिक्स कर दिया है। देखिए इस तरह से हमने सारे फ्लावर फिक्स करके मतलब बना दिए, सारे इसी तरह से पत्तियां बना दी है। अब ये देखिए हम बेस में इस तरह से इसको जॉइन कर देंगे। सारी सिलाई से हम इसे जॉइन करेंगे। अगर आप लोग सिलाई से नहीं करना चाहते तो ग्लू गन से भी इसे जॉइन कर सकते हैं, चिपका सकते हैं। ये देखिए मेरी एक लाइन कंप्लीट हो गई। इसी तरह से हम सारा कंप्लीट करेंगे और फिर उसके बाद आपको हम इसकी सारी पत्तियां जॉइन करने के बाद आपको हम दिखाएंगे कि एक फाइनल लुक इसका किस तरह आ रहा है। ये देखिए फाइनल सारी पत्तियां मैंने जोड़ दी हैं। ये देखिए कितना प्यारी सी ड्रेस तैयार हो रही है। और जब ये अभी इतनी प्यारी लग रही है, जब इसको हम पूरा डेकोरेट करेंगे तो कितनी प्यारी लगेगी। देखिए हमने इसका वो भगवान जी का ऊपर की चोली भी बना दी है और चोली में देखिए कितनी प्यारी प्लेन अभी लग रही है। अब ये मैंने इसमें लरी थी मेरे पास गोल्डन कलर की, जो मैं उनकी चोली में डेकोरेट कर रही हूँ, लगा रही हूँ। आपके पास ना हो तो आप मोती भी लगा सकते हैं। देखिए ऐसे हमने इसमें डेकोरेट कर दी है, चिपका दी है। और फिर इसके बाद मैंने ग्लू से ये नंग लगा दिए हैं। इससे इतनी प्यारी इनकी चोली लग रही है, कुछ कहने को नहीं। देखिए आप लोग जब भगवान जी पहनेंगे कितनी प्यारी लगेगी। आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए कितनी प्यारी चोली लग रही है। अब इसके बाद मैंने नंग लगाए हुए हैं, इनके बाजू में नंग लगा दी है। अब इसके बाद मैंने सारे घेरे पे जो पत्तियां हैं उन पे नंग लगा देंगे। ये देखिए मैंने इसमें ये पहले ग्रीन कलर के नंग लगाए हुए हैं। ये देखिए ग्रीन के बाद मैंने पिंक कलर लगाया, फिर इसके बाद मैं ब्लैक कलर का यूज करूँगी। और ये देखिए मैं ब्लैक कलर इसमें लगा रही हूँ, जो थर्ड रो है उसमें ब्लैक कलर रो यूज कर रही हूँ। अब इसके बाद देखिए मैं इसमें जो फोर्थ रो आएगी उसमें फिर पिंक कलर लगाऊंगी और जो फिफ्थ रो आएगी फिर उसमें ग्रीन कलर लगाऊंगी।
ये देखिए फाइनल लुक इनका कितना प्यारा तैयार हुआ है। देखिए कितनी प्यारी ड्रेस लग रही है, आ, कितनी heavy dress लग रही है। और बस रिबन से आप लोग बनाइए, ज़रूर ट्राई कीजिएगा, कितनी प्यारी ड्रेस लग रही है। और जब ये लड्डू गोपाल भगवान जी पहनेंगे वो कितने प्यारे लगेंगे। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you friends.